हेलो दोस्तों, मैं शिवांग Bhardwaj स्वागत करता हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल पर, जिसमें आज मैं आपको बताऊंगा सात ऐसे बेहतरीन आविष्कारों के बारे में जो आपको साल 2050 तक देखने को मिलेंगे, जिन पे अभी काम चल रहा है, जो अभी साइंटिस्ट हमारे जो हैं वो अभी इन आविष्कारकों को बनाने में अपना समय दे रहे हैं, उन पे खोज जारी चालू कर रहे हैं और जो हमें 2050 तक पूरी तरह से देखने को मिल पाएंगे। तो दोस्तों, जिसने भी अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करे और बेल आइकन को दबाना ना भूले, जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो से सबसे पहले आप अपडेट रहें। तो चलिए मैं शुरू करता हूँ अपने जो सात मैं टॉपिक आज लेके आया हूँ, उनमें नंबर एक पे है स्पेशल रेफ्रिजरेटर। दोस्तों, ये इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रोलक्स के साइंटिस्ट द्वारा एक ऐसा रेफ्रिजरेटर रेफ्रिजरेटर डिज़ाइन किया जा रहा है जहां आप अपने फल फ्रूट और खाने के सामान को एक स्पेशल जेल के अंदर रख सकते हैं और ये स्पेशल जेल आपके सामान को बिल्कुल ठंडा रखेगा, वह भी बिना बिजली के उपयोग के। ये जेल ना तो चिपको चिपकेगा और ना ही बदबू मारेगा। फ़िलहाल इस पर अभी कार्य चल रहा है, ये भी अभी आपको आने वाले समय में देखने को मिलेगा। दोस्तों, है ना कितना अच्छा, जिसमें आपको ना बिजली की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही किसी अन्य ऐसे सामान की जो कि हमारे जनरेटर, मोटर, इन्वर्टर आदि से चले, और आप अपने खाने के सामान, फलों वगैरह को भी बिल्कुल ठंडा और अच्छी तरह से रख पाएंगे। नंबर दो पे मैं बात करता हूँ अल्ट्रा फास्ट इंटरनेट की। जी हाँ दोस्तों, इन दोनों गूगल अल्ट्रा फास्ट इंटरनेट की तैयारी में लगा हुआ है, जिसके तहत कुछ ड्रोन का इस्तेमाल किया जाएगा जो कि सूर्य की किरणों से पावर लेकर इंटरनेट की स्पीड को बढ़ा देंगे। इंटरनेट की स्पीड 4G से 40 गुना तेज़ रहेगी। तो है ना कितनी मज़ेदार बात की अभी आप जो वीडियो देखने में जैसे अपलोड करने में कई कई घंटे या कई कई टाइम, कितना लंबा टाइम लगा देते हैं, वो 40 गुना तेज़ गति से अपलोड और डाउनलोड हो जाएगी। बात करते हैं तीन नंबर अंडर वाटर टनल की। इन दिनों नॉर्वे पूरे तरीके से अंडर वाटर टनल बनाने की तैयारी में लगा हुआ है। बहुत जल्द आपको ऐसी अंडर वाटर टनल देखने को मिलेंगी। तो दोस्तों देखिए, हमारे फ़ोटो भी यहाँ पे दिया हुआ है, जिसमें आप देख सकते हैं कि ये जब फ़ोटो में देखने पे इतनी अच्छी लग रही है तो जब ये बन जाएगी तो ये कैसी देखने में लगेगी। बात करते हैं नंबर चार रोलिंग टेलीविज़न की।
नंबर चार है रोलिंग टेलीविज़न, जो कि हमारा एक आविष्कार ऐसा है जो 2000 अभी जिस पर काम चल रहा है, ये आपको 10 से 20 सालों बाद ऐसा आविष्कार आपको देखने को मिल पाएगा। तो एलजी कंपनी इन दिनों फोल्ड करने वाली स्क्रीन बनाने की तैयारी में लगी हुई है। एलजी कंपनी ने ऐसी ही एक, ऐसी ही ऐसी ही एक ही स्क्रीन का प्रोटोटाइप भी बनाया है। हो सकता है आने वाले 10 से 20 सालों में आपको ऐसे टीवी देखने को मिलेंगे जो पूरी फोल्ड भी हो जाएगी, यानी कि ये टीवी हम एक चार्ट की तरह रोल करके अपने साथ कहीं भी ले जा सकते हैं और कहीं आसानी से कैरी कर सकते हैं। अब पाँचवें नंबर पे जो हमारा आविष्कार तैयार होने जा रहा है वो है स्प्रे से बने हुए कपड़े। तो मेनल टोरस नाम का एक फैशन डिज़ाइनर है जो कि इस तरीके से कपड़े बनाता है जो स्प्रे से तैयार हो जाते हैं। बहुत जल्द ऐसे कपड़े मार्केट में हर जगह देखने को मिलेंगे। तो देखिए, आप फ़ोटो में देख सकते हैं किस तरह एक ह्यूमन बॉडी पे स्प्रे करके ये कपड़े तैयार किए जाते हैं और आखिर में आप ये देख रहे हैं कि जो हमने स्प्रे की है वो बॉडी से अलग होके कपड़े का रूप ले रही है। नंबर छः टॉपिक है जो कि आविष्कार हमारा होने वाला है खुद से चलने वाली कार। इन दिनों खुद से चलने वाली कार का भी प्रशिक्षण चल रहा है। बहुत जल्द ऐसी कार भी आपको बाज़ार में देखने को मिलेंगी जो खुद से चलेंगी और कम से कम एक्सीडेंट होंगे। यानी कि एक एक तरह से रोबोटिक कार होंगी जिसमें आप बैठकर आनंद लीजिएगा और चलाने की कोई झंझट नहीं रहेगी। तो हमारा ये सातवां टॉप जो आविष्कार होने जा रहा है ये शहर के अंदर शहर है और ये दुबई में बनने की तैयारी चल रही है। यानी कि ये बात पढ़कर आप हैरान होंगे, लेकिन दुबई में एक ऐसा मॉल बहुत जल्द बन जाएगा जहां मॉल के अंदर आपको एक पूरा वर्चुअल शहर देखने को मिलेगा, जहां झरने, पेड़ वगैरह सब कुछ रहेंगे। पूरा क्लाइमेट भी मशीनों द्वारा सेट किया जाएगा। यानी कि अगर आप कहीं एक शहर घूमने जा रहा जाना चाहते हैं, एक नया शहर घूमने जाना चाहते हैं, तो दुबई में रहते हुए भी आप इस मॉल में घूमने चले जाएंगे तो आपको एक नया शहर घूमने को मिल जाएगा। तो दोस्तों, यदि हम आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई हो तो कृपया इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।